All in one sunil khare YouTube channel में आपका स्वागत है मित्रों। आज 12 दिसंबर है। आज कुछ विशेष तिथि हैं, आज कुछ विशेष दिवस हैं और इसके विषय में मैं चर्चा करने वाला हूं। स्वतंत्र सैनिक थोगन संगमा बलिदान दिवस है। हिंदी राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त निर्वाण दिवस है। स्वतंत्र सैनिक बाबू गेनू बलिदान दिवस है। महान सेनानी जनरल जोरावर सिंह बलिदान दिवस है। हिंदू महासभा के संस्थापक स्वतंत्रता सेनानी डॉक्टर बालकृष्ण शिवराम मुंजे जन्म दिवस है। रामायण को घर घर तक पहुंचाने वाले श्री रामानंद सागर जी का निर्वाण दिवस है और गुजराती लेखक गौरीशंकर गोवर्धन राम जोशी धूमकेतु का जन्म दिवस है। तो ये इस तरह से आज ये दिवस हैं, पर मेरा जो विशेष आज चर्चा करने का विषय है वो है स्वदेशी दिवस के विषय में। स्वदेशी दिवस क्यों मनाया जाता है, स्वदेशी दिवस के पीछे ऐसे कौन से घटनाक्रम है, आज मैं बारी-बारी उनका विश्लेषण करने वाला हूं। आप वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो बहुत कम लोग इस विषय में व्यापक रूप से जानते हैं। एक ऐसे शहीद का नाम बाबू गेनू सैयद। देश प्रेम की भावना के वशीभूत होकर कभी-कभी सामान्य सा दिखाई देने वाला व्यक्ति भी बहुत बड़ा काम कर जाता है। ऐसा ही बाबू गेनू के साथ हुआ। बाबू गेनू का जन्म 1908 में पुणे जिले के ग्राम महालुंगे पडवल में हुआ था। इस गांव से कुछ दूरी पर ही शिवनेरी किला था, जहां हिंदू कुल गौरव छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म हुआ था। गेनू बचपन में बहुत आलसी बालक था। देर तक सोना, फिर दिन भर खेलना कूदना उसे पसंद था। पढ़ाई में उसकी रुचि नहीं थी, पर दुर्भाग्य से उसके पिता शीघ्र चल बसे। इसके बाद उनके बड़े भाई भीम उनके संरक्षक बन गए। वे स्वभाव से बहुत कठोर थे। उनकी आज्ञा अनुसार वह जानवरों को चराने के लिए जाता था। इस प्रकार उसका समय कटने लगा। एक बार उसका एक बैल पहाड़ी से गिरकर मर गया। इस पर बड़े भाई ने उसे तुरंत डांटा। इससे दुखी होकर गेनू मुंबई आकर एक कपड़ा मिल में काम करने लगा और उसी मिल में उसकी माँ कोंडाबाई भी मजदूरी करती थी। उन दिनों देश में स्वतंत्रता का संघर्ष छिड़ा था, जहां गोपाल कृष्ण गोखले, महात्मा गांधी जैसे महान नेता जो है स्वदेशी की बात कर रहे थे। स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग तथा विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का आंदोलन जोरों पर था। 22 वर्षीय बाबू गेनू भी इस आंदोलन में बढ़ चढ़कर भाग ले रहे थे। मिलके अपने साथियों को एकत्र करके वह आज़ादी एवं स्वदेशी का महत्व बताया करते थे। 26 जनवरी 1930 को संपूर्ण स्वराज्य मांग दिवस आंदोलन में बाबू गेनू की सक्रियता देखकर उन्हें 3 महीने के लिए जेल भेज दिया गया। इससे बाबू के मन में स्वतंत्रता प्राप्ति की चाह और तीव्र हो गई। 12 दिसंबर 1930 को मिल मालिक मैनचेस्टर से आए कपड़े को मुंबई शहर में भेजने वाले थे।
जब बाबू गेनू को यह पता चला तो उसका मन विचलित हो उठा और उसने अपने साथियों को एकत्रित करके हर कीमत पर इसका विरोध किया कि हम ये आपका माल बिकने नहीं देंगे और ऐसा निश्चय किया। ग्यारह बजे वे कालवा देवी स्थित मिल के द्वार पर आ गए। धीरे धीरे पूरे शहर में यह खबर फैल गई। इससे हज़ारों लोग वहाँ एकत्रित हो गए। यह सुनकर पुलिस भी वहाँ आ गई। कुछ ही देर में विदेशी कपड़े से लदा ट्रक मिल से बाहर आया। उसे सशस्त्र पुलिस ने घेर रखा था। गेनू के संकेत पर घोंडू रेवणकर ट्रक के आगे लेट गया। इससे ट्रक रुक गया। जनता ने वंदे मातरम, भारत माता की जय, वंदे मातरम के नारे लगाए। पुलिस ने उसे घसीट कर बाहर कर दिया, पर उसके हटते ही दूसरा कार्यकर्ता वहाँ लेट गया और यही क्रम चलते रहा। यह देखकर अंग्रेज़ पुलिस सार्जेंट ने चिल्लाकर कहा, आंदोलनकारियों पर ट्रक चढ़ा दो। पर ट्रक का भारतीय चालक इसके लिए तैयार नहीं हुआ। इस पर पुलिस सार्जेंट ने उसे हटाकर स्वयं जो है ड्राइविंग करी और यह देखकर बाबू गेनू स्वयं ही ट्रक के आगे लेट गया। सार्जेंट की आँखों में खून सवार था और उसने ट्रक चालू किया और बाबू गेनू को रौंद डाला। बाबू गेनू के ऊपर से ट्रक निकाल दिया, कचूमर उड़ गया, पूरी जनता जो है भौचक्की रह गई। सड़क पर खून से लथपथ सारा जो है बाबू गेनू रक्त रंजित हो चुके थे। गेनू का शरीर धरती पर ऐसे पसरा था मानो छोटा बच्चा अपनी माँ की छाती से लिपटा हो। उसे तत्क्षण अस्पताल ले जाया गया, पर वहाँ उसके प्राण पखेरु कहाँ थे? वह तो मिट्टी में मिल चुके थे। भारत माता की माटी में बाबू गेनू का रक्त मिल चुका था। इस प्रकार स्वदेशी के लिए बलिदान देने वाले बाबू गेनू अमर हो गए। इस आंदोलन में स्वदेशी के लिए अगर कोई सबसे पहले शहीद हुए हैं तो वह बाबू गेनू हैं। और तभी से 12 दिसंबर को बाबू गेनू की याद में स्वदेशी दिवस जो है मनाया जाता है। ये देश का बहुत बड़ा मौका था, ये देश के लिए बहुत बड़ी क्रांति थी। बाबू गेनू के बलिदान को स्वदेशी आंदोलन का महाप्रकाश जाना जाता है, क्योंकि फिर बाबू गेनू के इस बलिदान के पीछे जो है देश के कई युवा लग गए और अंग्रेज़ों के विरुद्ध जो है एक बड़ी क्रांति ने जन्म लिया। और यह जो स्वदेशी का जो आंदोलन था, वह आंदोलन धीरे धीरे जो है एक स्वतंत्रता के आंदोलन में परिणत हुआ है। और स्वतंत्रता की जो चिंगारी लोगों के मन मस्तिष्क में फैली, उसमें वेणुगोपाल जैसे योद्धाओं का, वेणुगोपाल जैसे युवाओं का जो खून था, युवाओं का जो लहू था, जो निस्वार्थ भाव से इस देश के लिए जो है बहा था, एक बहुत बड़ी प्रेरणा बना। और इस तरह से जो है युवाओं में जोश पैदा हुआ और बाबू गेनू का बलिदान जो है स्वतंत्रता की राह में एक मील का पत्थर साबित हुआ। और आज इस मौके पर बाबू गेनू के लिए हम दिल से श्रद्धांजलि देते हैं। जय हिंद, जय भारत।